तिक टोक वोसिस यूट्यूब का विवाद लगातार बढ़ता ही जा रहा है तेमस यूट्यूबर केरी मिनाती यारी आजा नाकर और तिक टोक स्टार आमर सिभी के लिए चुनू हुई इस लड़ाई में एक गिवाद एक सितारे शामन हो रही है हाली वे विद्बोस 13 में नजल आ चुके हिंदुस्तानी भाव ने अपना टिक टोक अकाउंत डिलीट कर दिया था हिंदुस्तानी भाव के इस पैस्रे के बाद माना जा रहा था कि उन्होंने क्रेम बिनाती को सपोर्ट करते पूरे अपना अकाउंत डिलीट किया इसी बेट कुछ हिंदुस्तानी भाव ने इस बात का फुलासा किया कि TikTok अकाउंट को डिलीट करने के पीछेट वजा कुछ और ही है अपने एक इंट्रव्यू में हिंदुस्तानी भाव ने बताया मैंने दो दिन पहले अपना TikTok अकाउंट डिलीट कर दिया चीन ने हमारे देश में दो वायरस भीजे हैं जिनको हम कोरोना और TikTok के नाम से जानते हैं मैं इन दोनों वायरस से छुट्टारा पाना चाहता था इसलिए मैंने अपना TikTok अकाउंट डिलीट कर दिया मैंने केरी मिनाथी को सपोर्ट करने के लिए ये कदम नहीं उठाया था TikTok की अलोशना करते हुए हिंदोस्तानी भाव ने कहा लोगों का मनोरंजन तो करता ही है साथ ही साथ की लोगों को गलत जानकारी भी देता है इसकी चलते हमारा समाज बट रहा है मुझे TikTok डिलीट करके बहुत खुशी में रखी है अगर आपको ये स्टोरी पसंद आई दिस लाइक और शेयर करें साथ एपने व्यूज हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं बेलिश रंडिंग व्यूज के लिए पूद सब्स्क्राइब करें हमारा चैनल ऐसी लिएक स्टोरी इंपन स्किंग यूज के लिए